मैं देखा तो कहा कि ठीप हो जाएगा उसे बाद जब उन्होंने इलाज शुरू किया तो इलाज शुरू किया तो मेरा मेरा कल लगा कि इन्होंने जैसे जैसे किया मेरा दरत वैसे जैसे जाड़ा था लगता था कि तो आबरा का डाबरा है ना गिली गिली छू वैसे हो रहा मैं Dr. R.K. Singh पटने से आया हूँ और मुझे कमर में बहुत काफी दर्द थी और पैर में भी था जो उठ बैट ने सकता था और जूक भी नहीं सकता था ट्वैलेट भी नहीं जा सकता था बहुत परिशान था मैंने आया और सुना ड़क साव का नाम सुना तो मैं आया और जब उन्होंने देखा तो कहा कि ठीक हो जाएगा उसे बाद जब उन्होंने इलाज शुरू किया तो इलाज शुरू किया तो मेरा कल लगा कि इन्होंने जैसे जैसे किया मेरा दर्द वैसे जैसे जा रहा था लगता था कि आबरा का डाबरा गिली गिली छू वैसे हो रहा और ऐसा हुआ और प्यान कोई नहीं हुआ थोड़ा सा होता है मशीन को डालने में वही हुआ बाकी उन्होंने बहुत और इनका बोलने का शोहाब और इतना अच्छा है उससे भी दरद खतम हो जाता है तो यह बड़ी बात है और मैं अब चाहूंगा कि डाक्टर साब और अच दर लेख और शहिए हा रात में ग्वा था हा और मैं चल के वहां से अपने बेट में गया और बातरूम गया सब चीजिज़ जाक कोई प्रॉब्लम नहीं है आज भीक्रॉब्लम नहीं है मैं है ठीक है तो आज अब नीचे जब आएं तो अपने आम चल के हाई हाँ है एकदम अपने आप में चलता हूँ, है न, बेट से उठता हूँ, आता हूँ, कोई दिकत नहीं है, हाई, मैं नेम इस श्रेया सिंग, एंड एंड इंजिनियर इंफोसिस, एंड माई फादर, डॉक्टर आरके सिंग, एंड फां पटना, एंड मेरे पापा की तबित बहुत खराब थी बहुत दिनों से उनको पेंट था, उनके कमर में वो बिल्कुल भी नहीं चल पा रहे थे, और हर चीज भी प्रॉब्लम हो रही थी, वाश्रूप जाने में, कर्बट लेने में, लेकिन जब हमें यहां का पता चला, देवा सिश सरका, तो फिर हम यहां आए और इस पेस हॉस बहुत दुखी थे, क्या होगा, मेरे पापा भी बहुत जादा डड़े वे थे, कि अब मैं बहुत यह लाचार हो गया हूँ, मैं क्या से करूंगा, क्या करूंगा, तो फिर जब ऑपरेशन हो और चलने लगे तो खुश ही कि मारे हमारा कुछ मितलब थिकाना नहीं है, और मैं भी वीडियो कॉल पर देखके बहुत खुश हुई, वो आने ही पाई, उनका जॉब है तो वो नहीं आ पाई, लेकिन जब पता चला तो बहुत सब घरवाले बहुत खुश है, और मेरे पापा भी बहुत खुश है, थैंक यू डॉक्टर से, आप आपने बहुत अच्छ मतलब इलाज किया और हमेशा हम आपकी ग्रेटफुल रहेंगे, थैंक यू, थैंक यू बेरे मच्छ